आज मैं आपको बजाज कूलेश TC2007 के बारे में बताने वाला हूँ अभी गर्मी हाली में चालू हो गई है और आगे जाके कितनी होने वाली है पता नहीं लेकिन जो यह कूलेश है यह आपको काफी रहात दे सकते हैं गर्मी में तो यह मैंने शिक्स में पहले लिया था और छ थे महिने में अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है अच्छी तरीके से चल रहा है तो इसी के बारे में आज मैं बताने वाला हूँ यह देखिए जब आप पानी बर देंगे इसके अंदर वाटर लेवल भी यहां पर दे रखा है यहां तक आप पानी बर सकते हैं एक देड़ दोनों तरफ हवा देने के लिए है और आपको अगर पानी बरना है तो आप यहां से डाइरेक्ली पानी एक देड़ बाल्टी बर सकते हैं और जब आपको कम या ज्यादा करना है ज्यादा कुलेश्क रखना है तो आपको फुल स्पीड पर थ्री पे रखना पड़ेगा और यह जो है यह वाटर के लिए है अगर आपको पानी चालू करना है तो यह चालू कर सकते हैं और खाली पानी चालू करना है तो यह है और यह अंदर जो गूमेगा उसके लिए यह वाला है पानी प्लस मूविंग के लिए और मान लिजए अगर आपको साफ सफ़ाई के लिए खोलके सफाई भी करना है तो इज प्रोसेस है यह डर्ड डीरेक्लिंटन ऊपर अशीच धी Shit & यह निकाल सकते हैं और अगर यह पूर्डशघार निकालना है तो मेरे हिसाब से यह काफी अच्छा कुलस है और इसके अंदर और भी काफी वेराइटीज आती हैं आपको अगर चेक करना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा यह मैंने अमेजोन से खरीदा था और आपको अगर देखना है तो यह मॉडल और दूसरे वेराइटीज के मॉडल में लिंक दे देता हूँ आप चेक कर लिजे मेरे हिसाब से तो अच्छा है और पूल भी काफी अच्छा हो रहा है मुझे तो काफी अच्छा मिंस यह प्रोड रख है तो आपकी राय कमेंट्स में दे दीजिए और आपको अगर दूसरे मॉडल ले रहे तो आप उनलाइन चेक कर सकते हैं इसमें काफी जरैटी से 70 लीटर 30 लीटर वाली चली आज मुझे इसी के बारे में बताना था और अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा और मेरे चनल को सब्स्राइब जरूर करेगा चले ठेंकियो